ओम शांति। आज का हमारा विषय है योग का प्रयोग। आज की दुनिया में साइंस का बहुत बोलबाला है, क्योंकि साइंस जो भी कुछ कहता है वो करके दिखा देता है, उसका हर परिणाम तार्किक होता है, इसलिए दुनिया साइंस का लोहा मानती है। लेकिन सवाल ये है कि साइंस आया कहाँ से? वास्तव में साइंस की जननी है साइलेंस। एक वैज्ञानिक जब शांति में, एकाग्रता में बैठता है तो उसके मन में नए-नए विचार आते हैं और उन विचारों के बल से वो प्रकृति के तत्वों को दिशा देने का या नियंत्रित करने का कार्य करता है। वास्तव में योग का प्रयोग इस साइलेंस की शक्ति का ही प्रयोग है। साइलेंस का अर्थ एक होता है कि हम मुख से कुछ ना बोलें, हमारे चारों ओर भी कोई आवाज़ ना हो, लेकिन संपूर्ण साइलेंस, कंप्लीट साइलेंस हम उसको कहेंगे जब हमारे मन के विचार भी किसी एक लक्ष्य पे, किसी एक बिंदु पर टिके हुए हों। योग के प्रयोग में हम अपने मन को एक परमात्मा पर एकाग्र कर लेते हैं। योग वास्तव में क्या है? इस शरीर के भीतर विराजमान चेतन शक्ति आत्मा जो ज्योति बिंदु स्वरूप है, उसको इस जगत के बीज रूप ज्योति बिंदु परमात्मा शिव के साथ कनेक्ट कर देना, इसी का नाम योग है। ये योग भी एक वैज्ञानिक प्रक्रिया है, साइंटिफिक सिस्टम है। इसके भी बड़े तार्किक प्रमाण परिणाम निकलते हैं जिन्हें हम व्यवहारिक जीवन में देख पाते हैं। पहले हम योग के प्रयोग को समझने के लिए तीन उदाहरण लेते हैं। पहला उदाहरण है सूर्य का। सूर्य प्रकाश और ऊर्जा का स्रोत है। जब हम किसी चीज को सूर्य के सामने ले जाते हैं तो सूर्य अपना प्रकाश और अपनी ऊर्जा उसमें भर देता है।
अर्थात सूर्य के संग का असर उसके सामने आने वाली वस्तु पर हो जाता है। दूसरा उदाहरण, जब हम किसी सीडी या कैसेट को किसी चुंबक के सामने ले जाते हैं तो चुंबक उसमें भरे हुए कंटेंट को खींच लेती है, अर्थात वो सीडी या कैसेट ब्लैंक हो जाती है। और तीसरा उदाहरण है कि हवा अधिक दबाव से कम दबाव की ओर बढ़ती है, गर्मी अधिक गर्म वायुमंडल से कम गर्म वायुमंडल की ओर जाती है और ठोस पदार्थ में इलेक्ट्रॉनिक्स अधिक वोल्टेज से कम वोल्टेज की ओर जाते हैं। योग वास्तव में इन तीनों फार्मूलों पे आधारित है। जब हम योग करते हैं तो चेतना को देह से अलग कर लेते हैं और ज्योति बिंदु स्वरूप में परम पिता परमात्मा शिव के धाम, परम धाम में जाकर भीतर के नेत्र से उस ज्ञान गुण शक्तियों के सागर परमात्मा पिता से जुड़ जाते हैं। और इस जुड़ाव में जैसे सूर्य अपनी ऊर्जा प्रदान करता है, परम पिता परमात्मा शिव आत्मा को अपने गुण भंडार, शक्ति भंडार और ज्ञान भंडार प्रदान कर देते हैं। आत्मा चूंकि अनेक जन्मों में रोल प्ले करते करते खाली हो गई है, तो जब ये खाली आत्मा शक्तियों से खाली आत्मा परमात्मा पिता के पास जाती है तो उनके पास जो पवित्रता का भंडार है, उनके पास जो सुख का भंडार है, शांति का भंडार है, तो वो शांति पवित्रता की शक्ति आत्मा में उतरने लगती है। और आत्मा अनेक जन्मों में अनेक दागों से भर गई है, अनेक बुराइयों के दाग उस पर लग गए हैं। तो जब वो परमात्मा रूपी सुप्रीम चुंबक के नज़दीक जाती हैं तो वो चुंबक आत्मा पे अनेक जन्मों से भरे कंटेंट को एक तरह से खींच लेता है और आत्मा को भी अपनी तरह ही चुंबक बना देता है। ये व्यवहारिक प्रक्रिया हम रोज के अपने जीवन में प्रयोग करके देख सकते हैं। हम अपने जीवन में तीन प्रकार की विजय योग बल से प्राप्त कर सकते हैं। पहली विजय है अपने संस्कारों पर विजय, दूसरी विजय है प्रकृति के पदार्थों पर विजय और तीसरी विजय है विकारों पर विजय।
संस्कारों पर विजय का अर्थ क्या है? आत्मा में अनेक नेगेटिव संस्कार भर गए हैं, नेगेटिव ऊर्जा आ गई है, जैसे रूठने के संस्कार, जल्दबाजी के संस्कार, निराश होने के संस्कार, दिल शिकस्त होने के संस्कार, ईर्ष्या के संस्कार, परचिंतन के संस्कार, दूसरे के अवगुण देखने, सुनने और वर्णन करने के संस्कार, किसी से कंपैरिजन करने के संस्कार। ये जो संस्कार हैं ये आत्मा को शक्तिहीन बना देते हैं। लेकिन जब हम योग का प्रयोग करते हैं, जब हम परमात्मा पिता के साथ आत्मा को कनेक्ट कर देते हैं, तो परमात्मा पिता की पवित्रता की रेजिज आत्मा में उतरने लगती हैं, डाउनलोड होने लगती हैं और ये कमजोरियों के संस्कार जल जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। एक तरह से आत्मा का कायाकल्प हो जाता है। रोज के जीवन में आत्मा महसूस करती है कि मैं बदल गई हूँ, मेरे भीतर जो नेगेटिविटी पहले थी वो खत्म हो गई है। तो ये एक व्यवहारिक प्रमाण है योग के प्रयोग का। साइंस प्रकृति की शक्तियों पे प्रयोग करती है, लेकिन योग बल अर्थात साइलेंस की शक्ति मानव की आत्मा पर प्रयोग करती है, मानव की आत्मा का परिवर्तन करती है, भीतर का परिवर्तन करती है। और जब हम भीतर से परिवर्तित होते हैं तो बाह्य जगत अपने आप सुखकारी बन जाता है। दूसरा प्रयोग है प्रकृति के पदार्थों पर प्रयोग। हम सब जानते हैं कि वर्तमान समय साइंस ने इतनी अधिक सुख सुविधा के साधन बनाए हैं कि मानव उनके अधीन होता जा रहा है। हर बात में वो साधनों पे आधारित हो गया है। अगर साधन ना मिले तो उसकी खुशी छिन जाती है। साधन कहीं नष्ट हो जाए, टूट जाए तो वो तिलमिलाने लगता है। साधन जैसे उसकी बैसाखी बन गए हैं, उनके बिना वो चल नहीं पाता। एक तरह से वो पराधीन हो गया है और कहा जाता है पराधीन सपने हो सुख नाही। योग के प्रयोग के द्वारा आत्मा साधनों की अधीनता से मुक्त हो जाती है।
वो साधनों का प्रयोग तो करती है, लेकिन मालिक बनकर, राजा बनकर उनको काम में लगाती हैं और काम पूरा होने के बाद उनसे अपने मन को डिटैच कर लेती है, उनके साथ लगाव नहीं रखती, इसलिए स्वतंत्रता का अनुभव करती है, स्वराज्य अधिकारी स्थिति का अनुभव करती है। साधन है तो भी ठीक है और साधन नहीं है तो भी ठीक है। तो ये योग बल से वो भोगवादी संस्कृति को छोड़ करके योगवादी संस्कृति की ओर बढ़ती है, क्योंकि कहा जाता है भोग अर्थात साधन आत्मा का शोषण करते हैं और योग अर्थात साधना आत्मा का पोषण करते हैं। और तीसरी विजय है विकारों पर विजय। ये पांच विकार काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार आत्मा के महाशत्रु हैं। आत्मा को अपने अधीन करके उसको दुखी, परेशान, हताश और कंगाल बना देते हैं। लेकिन योग का प्रयोग करके आत्मा इन पांच विकारों को भी अपनी सुख सैया बना लेती है, खेलने के खिलौने बना लेती है, नृत्य करने की स्टेज बना लेती है। हमारे यादगार शास्त्रों में ऐसे तीन बहुत सुंदर यादगार हैं जो इन विकारों पर विजय पाने के यादगार हैं। पहला यादगार है श्री कृष्ण जी को पांच मुख वाले नाग पर नृत्य करते दिखाया है। वास्तव में ये इस बात का प्रतीक है कि जो जहरीले नाग थे, अर्थात जो पांच विकार विषैले थे, जो शरीर को विषाक्त, मन को विषाक्त कर देते थे, उन विकारों को जीत पा करके श्री कृष्ण जी ने अपनी नृत्य की स्टेज बना ली। दूसरा उदाहरण है शंकर जी का। शंकर जी के गले में सांप दिखाते हैं। शंकर जी को उनसे भय नहीं है, शंकर जी उनसे खेलते हैं, एक प्रकार से उनके ऑर्नामेंट है वो। तो वास्तव में ये शंकर जी की अखंड तपस्या का फल है। उन्हें हमेशा तपस्वी रूप में दिखाते हैं। निरंतर एक परमात्मा की याद के बल से इन शत्रुओं को उन्होंने मित्र बना लिया, खेल खिलौने बना लिया, खेलने का साधन बना लिया।
इनका विष अब उन्हें तकलीफ नहीं देता है, क्योंकि अब ये मनोरंजन की चीज बन गई। और तीसरा उदाहरण है विष्णु जी का। विष्णु जी अक्षीर सागर में लेटे हुए हैं और पांच फन वाले नाग की शैया बनाकर उस पे लेटे हुए हैं। तो विष्णु जी ने इन नागों को शैया कैसे बनाया? योग के प्रयोग से। परमात्मा की निरंतर स्मृति ने इन दुश्मनों को सेवक बना दिया। दिखाया गया है कि विष्णु जी शेष शैया पर लेटे बड़े हर्षित हैं। लक्ष्मी जी पूछती हैं कि आप इतने खुश कैसे हैं? तो श्री विष्णु जी जवाब देते हैं कि मैं गीता ज्ञान का रमण कर रहा हूँ, इसलिए हर्षित हूँ। वास्तव में गीता योग शास्त्र ही है। गीता ज्ञान का रमण करना अर्थात गीता में वर्णित योग का अभ्यास करना। गीता की मुख्य शिक्षा है मन मना भव मामेकम शरणम वज्र। भगवान कहते हैं चलते फिरते उठते बैठते हर कर्म करते मन और बुद्धि को मेरे अर्पण कर दो। बुद्धि भगवान को देखती है और मन भगवान का चिंतन करता है। ये योग लगाने की विधि गीता में वर्णित है। अगर हम इस प्रकार से योग का प्रयोग अपने जीवन में करेंगे तो हमारे भीतर के विकार, हमारी कमी कमजोरियां, हमारे पुराने संस्कार सब नष्ट होकर के हमारे मित्र, हमारे सहयोगी, हमारे सेवक बन जाएंगे। हमें जीवन में आगे बढ़ने में मदद करेंगे, हमारे रास्ते के रोड़े नहीं बनेंगे। इसलिए हम प्रतिदिन योग का प्रयोग करें और इन पर विजय प्राप्त करें। ओम शांति।